नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करेंगे Tejas Mk2 यानी कि दोस्तों तेजस मीडियम वेट फाइटर की, जो कि दोस्तों नेक्स्ट ईयर ही रोल आउट हो सकता है और इसके 2023 के अंदर ट्रायल शुरू हो सकते हैं। ये बात HAL के चीफ आर माधवन ने कही है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों HAL के चेयरमैन आर माधवन ने कहा है कि एक more potent version indigenous Tejas multi role combat jet का सामने आने वाला है। इसके अंदर ज्यादा पावरफुल इंजन होगा, ज्यादा लोड कैरिंग कैपेबिलिटी होगी, नेक्स्ट जनरेशन के इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम होगा और बहुत ही सुपीरियर एवियोनिक्स भी होंगे। ये अगले साल रोल आउट हो सकता है और 2023 के अंदर इसके हाई स्पीड ट्रायल शुरू हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि इसके स्ट्रक्चरल पैकेज के ऊपर काम तेजी से चल रहा है और इसका सारी प्रोग्रेस हो रही है और इसका प्रोडक्शन 2025 के दौरान शुरू हो सकता है। और उन्होंने कहा तेजस के अपग्रेडेड वर्जन के अंदर एक बड़ा फ्यूसिलेज यानी कि बॉडी होगी, लॉन्गर रेंज होगी, बेटर मेंटेनेबिलिटी होगी, ग्रेटर लोड कैरिंग कैपेबिलिटी होगी और ज्यादा स्ट्रॉन्ग इंजन होगा और सबसे बड़ी बात superior net centering warfare system भी होगा। क्योंकि इसकी रेंज और पेलोड कैपेबिलिटी ज्यादा होगी, इसीलिए ये जो तिरासी तेजस फाइटर जेट जो हम अभी प्रोक्योर करने जा रहे हैं उससे काफी ज्यादा पावरफुल होगा। और दोस्तों माना जा रहा है Tejas Mk2 का अगस्त सितंबर 2022 के अंदर रोल आउट हो सकता है। 2023 के अंदर हालांकि इसकी पहली फ्लाइट रखी जाएगी। और जब उनसे इसके वेपन सिस्टम के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ये लेटर स्टेज के ऊपर डिसाइड किया जाएगा क्योंकि डायनामिक्स लगातार बदलते जा रहे हैं, लेकिन ये एक पोटेंट प्लेटफॉर्म होगा एयर कॉम्बैट के लिए और ऑफेंसिव एयर सपोर्ट के लिए, रिकनिसेंस के लिए, जबकि इसके अंदर एंटी शिप ऑपरेशन करने की भी सेकेंडरी रोल की क्षमता होगी। उन्होंने कहा कि इसे इक्विप किया जाएगा AESA radar के साथ, बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल के साथ, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सूट और air to air refuelling system भी होगा। वहीं AMCA के ऊपर बोलते हुए उन्होंने कहा कि 2026 के अंदर माना जा सकता है कि इसकी पहली फ्लाइट हो जाएगी और 2030 के अंदर इसका प्रोडक्शन भी शुरू हो जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों सबसे बड़ी बात यह होगी कि AMCA के लिए जो कुछ एक टेक्नोलॉजीज बनाई जा रही हैं उसी को Tejas Mk2 के अंदर भी दिया जाएगा। इससे हम ये कह सकते हैं कि ये राफेल फाइटर जेट से ज़्यादा पावरफुल होगा या फिर अन्य 4.5 जनरेशन के फाइटर जेट से भी ज़्यादा पावरफुल होगा। और अभी दोस्तों उनका जिस हिसाब से बताना है कि ये पूरे सही समय के ऊपर आएगा, तो ऐसे में दोस्तों ये बहुत ही अच्छा होगा हमारे डिफेंस सेक्टर के लिए और टाइमलाइन के लिए भी। धन्यवाद, जय हिंद।